बच्चो लाइफ जैसे चैलेंज़ देने वाली है ना, उसके मुगाबरे में ये ठंड, ये सब कुछ नहीं है प्रश्पन में हमीशा लगता था क्रिस्मस की दिन, सैंटा ग्रॉस आएंगे, गिफ्ट लाएंगे लेकिन जब बड़ी हुए, तो समझ में आया, कि जब कोई भी बच्चा पैदा होता है, तो गिफ्ट तो उसके साथ ओल्रीडी की सैंटा देखे जाते है जी हां मचों, वो है हमारे पैरेंट्स, आपके पास भी सैंटा ओल्रीडी किफ्ट दे चुके हैं, आपके पैरेंट्स की रूप में आपको जो लाइफ मिली है, वो बहुत से लोगों के लिए एक सपना है और आपको अपनी लाइफ का सैंटा खुद बनना है, अपनी लाइफ का हिरो खुद बनना है खुद लिखनी है अपनी तकदीर, हार्ट वर्क से और महनस से अग इस समय जब इतनी ठंड है तो बहुत से बचों को problem होती है बहुत से बचों को परिशानिया होती है कि कैसे पढ़े हैं अग जब आपकी पढ़ाई ऐसी होनी चाहिए कि पूरी तरह से schedule होके आपको दिन रात एक करके पढ़ाई करनी है और इस समय ठंड अपने पीक पे है तो ये तो नेचर का बनाया हुआ रूल है कि ठंड अपने चरम पे यह पीक पे तब होती है जब आपको दिन रात एक करना है रात रात को बैठ के sitting करनी है तो इसमें तो कोई कुछ कर नहीं सकता तो बचे अकसर पूछते हैं कि हम लोग रात को कैसे पढ़ाई करें तो पढ़ाई तो करना है उससे तो कोई समझाता है नहीं अब अगर आप बैठ पे बैठ के पढ़ते हो तो धीरे धीरे क्या होता है अगर थोड़ा सा उसको आराम मिलता है तो बस पूरी तरह से comfort zone पहुंच जाता है तो ऐसे तो एक दिन होगा और कई बार क्या होता है हम लोग सोच लेते हैं कि हम लोग कल से पढ़ाई शुरू करेंगे तो अगर ऐसे करकर कि एक एक दिन जाते रहे तो पूरी थंड चली जाएगी ऐसे ही थंड जाते है एक्जाम स्टार्ट हो जाते है तो यह नहीं यह थंड ही है जब आपको पढ़ाई करनी है तो बच्चों अब पॉइंट में आते हैं कि आखिर पढ़ाई कैसे की जाए इन दो लास्ट टू मन्स में नमबर वान कि इस ठंड में ही पढ़ाई करनी है तो कैसे परणा है आपका जो स्टडी टेवल है आपको जो रूम है आपको वहीं बैठना है बैट पे बिलकुल भी नहीं बैठना है अब ठंड क्या करें अब आप क्या कीजिए कि आपके पास जितने स्वाटर जैकेट कैप्स इनर्स एक बाद याद रखिए वजो, जब हम मन लगाते हैं ना, कॉंसेंट्रेट करते ना पढ़ाई में, तो ठंड लगना, गर्मी लगना, हवा चलना, किसी का आना, कुछ भी important नहीं रह जाता है, क्योंकि हम कॉंसेंट्रेट होके पढ़ाई करने लगते हैं, तो कहने का मेरा सिटिंग बनाईए, दो घंडे में इतना टॉपिक करना है, और उसे कम्प्लीट ही कर लीजिए, तो रात को पढ़िए, यह सुगर जल्दी उठिये, बढ़ ठंड का मुकाबला तो करना ही होगा, तो all the best to all of you, and wish you all very happy Christmas, thank you.